Hello friends, tech Bear channel में आपका स्वागत है। आज हम आपको बताने जा रहे हैं कि आप अपने Coolpad Note 3 Lite में marshmallow की जो ऑफिशियल अपडेट आ गई है उसे फ्लैश के द्वारा कैसे इंस्टॉल कर सकते हैं। ये ऑफिशियल है और ये जो marshmallow का वर्जन है ये स्टेबल वर्जन है और Coolpad इसके बाद कह रहा है कि अगर आप इसे कर लेंगे तो इसके बाद आप ओ टी अपडेट को भी प्राप्त कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले आपको Coolpad की फॉर्म से, जिसका मैं लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दूंगा, ये जो फाइल है इमेज v007 रार करके, इसे आप पे डाउनलोड करना होगा। फिर इसे एक्सट्रैक्ट करना होगा, जो मैं यहाँ पर कर चुका हूँ, जो कि ये है। फिर आपको एक S P flash flash tool download करना पड़ेगा और उसका ड्राइवर भी डाउनलोड करना पड़ेगा, जिसके भी लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड करवा दूंगा। तो चलिए शुरू करते हैं। मैं आपको दिखा देता हूँ कि मेरा ये जो Coolpad Note 3 Lite है, ये आप देख सकते हैं, जैसा कि ये मेरा Coolpad Note 3 Lite। अब मैं इसमें अपना ये जो marshmallow वर्जन है वो इंस्टॉल करने वाला हूँ। तो चलिए शुरू करते हैं। आप देख सकते हैं कि मैंने ये जो अपना मोबाइल है इसको यूएसबी से कनेक्ट कर लिया है और अब मैं अपने कंप्यूटर पे आ गया हूँ। अब मैं इसमें सारी फाइल एक्सट्रैक्ट करने के बाद जाऊँगा एस पी फ्लैश टूल में और ये जो flash tool dot E X E है इसको खोलूँगा मैं। और अब यहाँ पर आप देख सकते हैं कि इस तरह से कुछ विंडो खुल जाएगी और ये जहाँ पर आपको स्केटर लोडिंग है, बस आपको इसी ही छेड़ना है, स्केटर लोडिंग पर क्लिक करना है। और फिर जहाँ आपने जो इमेज v007 डॉट रार फाइल है जो आपने Coolpad forum से डाउनलोड की थी, उसकी जो स्केटर फाइल है उसको यहाँ पर ओपन करना है। जैसे देख सकते हैं आप, इस तरह से आपको वो आएगी और इसको यहाँ पर ओपन कर देना है और ये जो नीचे ये फाइल्स आपके खुल जाएगी। अब आपको कुछ भी नहीं करना कंप्यूटर, लेकिन आपको एक चीज़ ध्यान रखनी है, जब भी आप वो जो रार फाइल्स है उनको एक्सट्रैक्ट करने के बाद आप एक बार और फिर ये जो ड्राइवर्स है इनको इंस्टॉल करने के बाद आप एक बार कंप्यूटर रीस्टार्ट ज़रूर कर लीजिएगा और फिर आपको यहाँ पर डाउनलोड पर क्लिक कर देना है। अब आप देख सकते हैं जैसा कि मेरा डाउनलोड अभी शुरू नहीं हुआ, मेरा डाउनलोड अभी शुरू नहीं हुआ। इसके लिए मुझे एक बार फ़ोन रीस्टार्ट करना पड़ेगा। तो चलिए अब फ़ोन की तरफ चलते हैं। अभी आप देख सकते हैं जीरो जीरो पर अटका हुआ है और यहाँ लिखा हुआ है device driver software was not successfully installed. तो चलिए मैं एक बार अपने जो फ़ोन को रीस्टार्ट कर लेता हूँ। ये प्रॉब्लम आपके साथ भी आ सकती है, तो आप इसके लिए एक बार फ़ोन रीस्टार्ट कर लीजिएगा। मैं अपना फ़ोन रीस्टार्ट करने जा रहा हूँ।
और मैंने अपना फ़ोन रीस्टार्ट करने के बाद ये देख ही सकते हैं कि आप ये डाउनलोड फ्लैश शुरू हो चुका है। तो इस तरह से हंड्रेड परसेंट हो जाएगा और आपका जो marshmallow है वो अपने आपके फ़ोन में आसानी से इंस्टॉल हो जाएगा। इसमें कोई बहुत बड़ी वो परेशानी की बात नहीं, ईजिली है। लेकिन अगर आपको फिर भी कोई दिक्कत है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं कि हमने क्या किया, कैसे किया। वैसे तो मैंने आपको सब कुछ बता ही दिया, लेकिन फिर भी अगर आपको कोई परेशानी होती है तो आप इजीली पूछ सकते हैं। लेकिन आप फ़ोन को रीस्टार्ट करना और सॉफ्टवेयर इंस्टॉल करने के बाद कंप्यूटर को रीस्टार्ट करना ना भूलिएगा। अब मैं आपको जैसे ये हंड्रेड परसेंट होता है, ये तकरीबन तीन से चार मिनट का टाइम लेता है और फिर फ़ोन को भी बूट होने में पाँच से दस मिनट का टाइम लगता है। जैसे ही हंड्रेड परसेंट होता है तो मैं आपको वापस वीडियो पोस्ट के बाद पे मिलता हूँ। बूम। अब आप देख सकते हैं कि ये जो हंड्रेड परसेंट डाउनलोड कंप्लीट हो गया है और इस पर इस तरह का कुछ आइकन आ गया है, तो हम यहाँ पर ही क्लिक कर देंगे, हो गया। अब इसको हम बंद कर देंगे, अब हम चलेंगे अपने फ़ोन की तरफ। अब यहाँ हम अपनी यूएसबी ड्राइव जो यूएसबी केबल है वो निकाल लेंगे और हम अपने फ़ोन को फर्स्ट बूट करेंगे। इस फर्स्ट बूट को होने में तकरीबन चार से पाँच मिनट लगते हैं, तो आप आपको घबराने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। और जैसा कि आप देख सकते हैं कि मेरा फ़ोन तकरीबन पाँच से सात मिनट में फ़र्स्ट बूट ले चुका है। तो चलिए मैं आपको एक बार सेटअप पूरा कर लेता हूँ, फिर दिखाता हूँ कि ये जो वर्जन ज़ीरो ज़ीरो सेवन है कूल यू आई का और marshmallow की ऑफिशियल अपडेट है Coolpad की, ये कैसी है। ये आप देख सकते हैं कि ये सेटअप पूरा हो चुका है। और अब मैं आपको दिखा देता हूँ अबाउट फ़ोन में जाकर, ये आप देख सकते हैं build number version zero zero seven, model number यही है, एंड्रॉयड वर्जन सिक्स पॉइंट ज़ीरो और ये ऑफिशियल अपडेट है, तो आप इसे कर लीजिएगा। और वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। और आपकी जो भी शिकायत या सुझाव होगा हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिख के बताइएगा और हमारे चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब कर लीजिएगा ऐसी ही वीडियोस को लगातार देखने के लिए। थैंक यू फॉर वॉचिंग. जय हिंद, वंदे मातरम। और मैंने Coolpad की ये जो अपडेट है इसका एक रिव्यू भी डाल रखा है, तो आप उसे भी ज़रूर ज़रूर से देख लीजिएगा कि आपको ये करनी चाहिए या नहीं करनी चाहिए, कि इसमें क्या-क्या बग्स अभी भी रह गए हैं। तो थैंक यू फॉर वॉचिंग. जय हिंद, वंदे मातरम।